हेलो प्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक इंफो इन हिंदी में मेरा नाम है अनीश और मैं आप से आज बात करने वालों फ्रेंड्स वीवो के वाई 67 मोबाइल के बारे में जो कि अभी तक इंडिया में लॉंच नहीं हुआ है लेकिन ये चाइना में लॉंच हो च करता है यह देखने वाली बात होगी फिलहार में जो इसका स्पेसिफिकेशन है वह मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं और साथ-सत अपना ऑपीनियन आपसे शेयर करूंगा जिससे कि आपको यह पता चल पाए कि यह मोबाइल है वह है कैसा और अगर इंडिय यूनि बोड़ी के साथ फ्रंट में आपको कैमरे के साथ फ्लैस, पीकर, सेंसर और नीचे में तीन बटन देखने को मिल जाएगा और होम बटन में आपको फिंगर प्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलेगा back side अगर आप देखे तो आपको glossy look के साथ camera with flash मिल रहा है साथ साथ logo भी वहाँ पे देखने को मिलेगा right side में आपको power and volume button देखने को मिल रहा है और अगर हम display की बात करें तो आपको 5.5 inch का HD IPS display मिल रहा है जिसका resolution आपको मिलेगा 720 x 1280 pixel का साथ साथ आपको यहाँ पे 267 का PPI भी देखने को मिल जाएगा अगर हम इसके internal part को जाने तो यहाँ पे आपको 1.5 GHz का octa core processor mediatek का मिल रहा है और अगर GPU की बात करें तो यहाँ पे ARM का Mali T860 का GPU देखने को मिलेगा 4GB का RAM दिया गया है 32GB का internal memory जिसको 128GB तक आप explain कर पाएगे camera की बात करें तो यहाँ पे आपको back camera 13MP का width flash मिलेगा और front camera आपको 16MP का width flash मिल रहा है और battery की बात के तो 3000mg का यहाँ पे battery आपको मिलेगा और अधा चीज़ों में आपको fingerprint scanner 4G 6.0 marshmallow operating system पे रन करेगा और GPS Bluetooth Wi-Fi hotspot वगरा आपको इस phone में देखने को मिल जाएगा तो friends यह है इसका पूरा specification तो चली friends अब मैं अपना opinion आप शेयर करता हूं इस Vivo के phone के बारे में तो मुझे specification देखकर ऐसा लगा कि जितना भी चीज़ दिया गया है जैसे कि आपको display की बात करें या फिर camera की बात करें या फिर internal part की सभी कुछ दमदार दिया गया है एक दम अच्छा दिया गया है और इसमें साथ साथ आपको fingerprint scanner भी दिया गया है तो फोन का पूरे specification मेरे को बहुत अच्छा लगा लेकिन इस जो प्राइस में 17,700 लगबग तो इस प्राइस में इंडिया में नहीं आना चाहिए कम से कम 13,000 से 14,000 की बीच इसका प्राइस होना चाहिए उससे ज्यादा एकदम भ पाएगा क्या हो रहा है नहीं हो रहा है जो मुझे बताना था आपको मैंने बता दिया आप उससे जच कर पाएगी अगर कोई भी confusion हो तो आप हमारे comment box में comment करें अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like करें इस वीडियो को share करें दूसरों के साथ और इस चैनल को subscribe करें ताकि ऐसे ही वीडियो में हमेश आपके लिए लाता रहा हूं thank you friends यह वीडियो देखने के लिए